दोस्तों, आज हम लिश्बन सहर के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे दुनिया के सबसे सुंदर सहरों में गिना जाता है। क्या आपको पता है कि ये किस देश की राजधानी है? नहीं तो कोई बात नहीं, हम बता देते हैं। लिस्बन सहर पूर्टगाल की कैपिटल सिटी है इस सहर में आपको दुनिया की वो हर चीज देखने को मिल रहेगी जो आपको कहीं और नहीं मिलेगी दोस्तों लिस्बन विश्व के उन खास सिटीज में से एक है जो सताप्तियों पहले से ही आजाद है लगभग ग्यारवी सताप्ति से यह सिटी आजाद और सुतंत्र लोगों का घर रही है यूरोप के मुख्य व्यापार्ट सभी लिस्बन सहर से ही किये जाते थे यह सहर जितना प्राकर्तिक रूप से सुन्दर है उतनी ही आकर सक यहां की मैलाएं भी मानी जाती है और आपको यह बात हैरान कर देगी कि यहां जितने पुरुस नहीं हैं उससे भी अधिक मैलाएं रहती हैं जिसमें 90 पुर्सों पर 100 मैलाएं आती हैं जिसका मतलब यह हुआ कि अगर यहां के सरे पुरुस विवाइद हो भी जाएं तो फिर भी काफी सारी महिलाएं और डड़किया अकेली रहने पर मजबूर रहती है कितना ही नहीं आपको ये बात थोड़ी हैरानी में डाल देगी कि लिस्बन में देह व्यापार कानूनी रूप से मानने है और इस सहर में कई महिलाएं इस काम से जुड़ी हुई है पर सीफूट खाना बहुत ज़्यादा पसंद होता है लिस्बन सहर को टाइल्स बनाने के मामले में महारत हासिल है और आपको यहाँ पिछले पांच सदियों से चली आरही टाइल्स तक देखने को मिल जाएंगी इस सहर के म्यूजियम, ब्रीजिज, बिल्डिंग्स और आर्किटेक्ट आपको पिछली सदियों की याद दिलाएंगे इस कमाल के सहर में बीचिज की भरमार है जो ना सिर्फ आपको सहर में देखने को मिलेंगे बलकि लिस्बन से थोड़ा सा बहार ही कास्केट से लेकर एस्टूरियल तक अटलांटिक समुद्र तटो की एक लंबिस रंकला है जिन पर आपको लिस्बन की बेहद ही खुब सुरत परिया नजर आ जाएंगी यहां के बीचिज पर आप बेहद ही रंगी नजरों का लुप उठा सकते हैं जो हम जैसों के लिए हैरानी की बात है पर लिस्बन जैसे सैरो में ये एक मामूली सी चीज है इन सब बातों के अलावा लिस्बन की नाइट लाइप को सायद ही कोई ऐसा युवा हो जो पसंद ना करे क्योंकि यहां की नाइट लाइप अच्छे खाने से लेकर म्यूजिक, डांस से लेकर सराब और रोमान से लेकर लड़कियों की भरमार सभी की जलक दिखाती है कुर्टगाल की आबादी एक करोड़ दस लाग के आसपास है जब कि यहां हर साल टूरिस्टों की संख्या देड़ करोड के करीब रहती है और यह संख्या तेजी से हर साल बढ़ती ही जा रही है और यह सारे टूरिस्ट लिस्बन को सबसे अधिक पसंद करते हैं इसलिए यहां कुर्टगाल के और सहरों के मकाबले काफी अधिक भीड रहती है साल 1732 में लिस्बन में दुनिया का सबसे पहला बुकी स्टोर कोला गया था इसके अलावा यूरोप का सबसे लंबा ब्रिज भी इसी सहर में देखने को मिलता है जो 17 किलोमेटर तक लंबा है जिसे देखने दूर दूर से सैलानी आते हैं एक सितंबर 1755 को लिस्बन के इतिहास में काले दिन के रूप में याद किया जाता है क्योंकि उस दिन यहां नो की तीवरता के साथ बहन कर दूफान आया था जिसमें 1,86,000 लोग मारे गए थे दोस्तों यहां की महिलाओं की सुन्दरता यूरोप में सबसे आकर्चित करने वाली होती है क्योंकि यह महिलाओं दोस्त बनाने और फुले विचारों को व्यक्त करने में जरावी संकोच नहीं करती दोस्तों आज के समय में लिस्बन की टूरिज्म इंडस्ट्री देजी से फैल रही है जिसमें सबसे ज़्यादा यूवा टूरिज्म बढ़ रहा है जिसका कानण है लिस्बन का इतिहास और बोल्ड कल्चर तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे एक लाइक देकर चैनल को सबस्क्राइब कर ले और साथ में दिख रहे बैल आइकन को भी प्लैस कर ले ताकि आने वाले सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार